दोस्तों, अगर आपके साथ भी इस तरीके की Problem आ रही है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा जो filmora सॉफ्टवेयर है वो हमारे लैपटॉप में अच्छे से ओपन नहीं हो पा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रीव्यू पैनल होता है filmora सॉफ्टवेयर का वो कंप्लीटली शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आपके साथ भी इस तरीके की Problem आ रही है तो आज मैं आपको इस Problem का सोल्यूशन आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। बस आपको ये वीडियो लास्ट तक देखनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू कर लेते हैं आज की ये वीडियो। तो साथ ही सबसे पहले आपको अपने filmora का या तो बंद कर देना है या फिर मिनिमाइज कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने filmora को मिनिमाइज कर दिया है। मिनिमाइज करने के बाद दोस्तों आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे माउस से राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है स्क्रीन रेजोल्यूशन का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक रेजोल्यूशन का टैब दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक कर्सर मिलता है, इसको पकड़ के आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल कर देना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कीप चेंजेस का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने filmora को बंद कर देना है जो आपने मिनिमाइज किया था, और उसको आपको दोबारा ओपन करना है। तो साथियों यहाँ पे मैं अपने filmora को दोबारा से ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो filmora है वो ओपन हो चुका है। अब सिंपली मैं न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो filmora सॉफ्टवेयर है वो कंप्लीटली हमारे लैपटॉप की स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे जो प्रीव्यू पैनल था वो भी कंप्लीटली हमारे लैपटॉप की स्क्रीन पे शो हो रहा है। तो दोस्तों अगर आपके साथ भी इस तरीके की Problem आ रही है तो इस तरीके से आप अपनी Problem को सोल्व कर सकते हैं। केवल यहाँ पे रेजोल्यूशन का खेल है, आपको उसको बढ़ा देना है, हाई पे क्लिक कर देना है, तो आपकी जो ये Problem है ये हमेशा के लिए सोल्व हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें।